नवग्रहों में आठवें ग्रह हैं राहु। राहु देखने में बहुत ही भयंकर दिखते हैं। ये सिर पर मुकुट, गले में माला तथा शरीर पर काले रंग का वस्त्र धारण करते हैं। इनके हाथों में क्रमशः तलवार, ढाल, त्रिशूल और वरमुद्रा है तथा ये सिंह के आसन पर आसीन हैं। ध्यान में ऐसे ही राहु प्रशस्त माने गए हैं। राहु की माता का नाम सिंहिका है, जो विप्रचिति की पत्नी तथा हिरण्यकश्यप की पुत्री थी। माता के नाम से राहु को सिंहिकेय भी कहा जाता है। राहु के सौ और भाई थे, जिनमें राहु सबसे बड़ा चढ़ा था। जिस समय समुद्र मंथन के बाद भगवान विष्णु मोहिनी रूप में देवताओं को अमृत पिला रहे थे, उसी समय राहु देवताओं का वेश बनाकर उनके बीच में आ बैठा और देवताओं के साथ उसने भी अमृत पी लिया। परंतु तत्क्षण चंद्रमा और सूर्य ने उसकी पोल खोल दी। अमृत पिलाते पिलाते ही भगवान ने अपने तीखी धार वाले सुदर्शन चक्र से उसका सिर काट डाला। अमृत का संसर्ग होने से वह अमर हो गया और ब्रह्मा जी ने उसे ग्रह बना दिया। महाभारत भीष्म पर्व के अनुसार राहु ग्रह मंडलाकार होता है। ग्रहों के साथ राहु भी ब्रह्मा की सभा में बैठता है। मत्स्य पुराण के अनुसार पृथ्वी की छाया मंडलाकार होती है। राहु इसी छाया का भ्रमण करता है। यह छाया का अधिष्ठात्री देवता है। ऋग्वेद के अनुसार असूया पुत्र राहु जब सूर्य और चंद्रमा को तम से आच्छन्न कर लेता है, तब इतना अंधेरा छा जाता है कि लोग अपने स्थान को भी पहचान नहीं पाते। इसे ग्रहण या राहु पराग कहते हैं। मत्स्य पुराण के अनुसार राहु का रथ अंधकार रूप है तथा इसे कवच से सजाए हुए काले रंग के आठ घोड़े खींचते हैं। राहु के अधिदेवता काल तथा प्रत्यधिदेवता सूर्य हैं। नवग्रह मंडल में इसका प्रतीक वायव्य कोण में काला ध्वज है। राहु की महादशा 18 वर्ष की होती है। अपवाद स्वरूप कुछ परिस्थितियों को छोड़कर यह क्लेशकारी ही सिद्ध होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि कुंडली में राहु की स्थिति प्रतिकूल या अशुभ है तो यह अनेक प्रकार की शारीरिक व्याधियाँ उत्पन्न करता है। कार्य सिद्धि में बाधा उत्पन्न करने वाला तथा दुर्घटनाओं का जनक माना जाता है। राहु की शांति के लिए मृत्युंजय जप तथा पिरोजा धारण करना श्रेयस्कर है। इसके लिए अभ्रक, लोहा, तिल, नीला वस्त्र, ताम्रपत्र, सप्तधान्य, उड़द, गोमेद, तेल, कंबल, घोड़ा तथा खड़ग दान करना चाहिए।
इसके जप का वैदिक मंत्र है, ओम कया नश्चेत्र आभुवदुति सदा वृद्ध सखा कया शुचिष्ठया वृता। पौराणिक मंत्र है, अधिक अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विवर्मदनम सिंहिकागर्भसंभूतम तम राहुं प्रणमाम्यहम्। बीज मंत्र है, ओम भ्राम भ्रीं भ्रौं स राहवे नमः। तथा सामान्य मंत्र है, ओम राम राहवे नमः। इसमें से किसी भी एक मंत्र का निश्चित संख्या में नीचे नित्य जप करना चाहिए। जप का समय रात्रि तथा कुल संख्या अठारह हजार है।